दोस्तों, आज की इस video में हम google translate को यूज़ करना सीखने वाले हैं। आज के ज़माने में अगर आपको कोई language नहीं आती है तो कोई भी आपको घबराने की बात इसमें नहीं है। इसके लिए आजकल google translate है ना, google translate की मदद से आप किसी भी language को किसी भी language दूसरी language में कन्वर्ट कर सकते हैं, या जो language आपको नहीं भी आती हो उसे आप समझ सकते हैं। सब कुछ मैं आसान भाषा में इस video में आपको आज बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको google translate को ओपन कर लेना है। तो कुछ इस टाइप का इसमें दिखाई पड़ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं english to hindi लिखा हुआ है, मतलब कि यहाँ पे मैंने इंग्लिश सेलेक्ट कर रखा है, मुझे इंग्लिश से हिंदी में translate करना है। तो तभी मैंने यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर रखा है कि इस language से मुझे किस language में translate करना है, इंग्लिश से मुझे हिंदी में translate करना है। यहाँ पे आप अलग-अलग भी इसमें चूज कर सकते हैं। जैसे मुझे अगर इंग्लिश से गुजराती में translate करना है तो इंग्लिश तो मैं यहाँ पे रहने दूंगा, लेकिन यहाँ पे हिंदी में अगर मैं टैप करता हूँ तो यहाँ पे अलग-अलग लैंग्वेजेज दिखाई पड़ती हैं। जैसे आप देख सकते हैं अलग-अलग टाइप की यहाँ पे कई सारी लैंग्वेजेज दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन गुजराती भी यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, तो मैं यहाँ पे गुजराती में ओके कर लूँगा। तो अभी मेरा जो language का translate होगा वो इंग्लिश से गुजराती में होगा। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इंग्लिश में यहाँ पे टेक्स्ट टाइप करता हूँ, तो यहाँ पे एंटर टेक्स्ट में मुझे क्या लिखना है, जैसे इंग्लिश में मैं हाई how are you लिखता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली गुजराती में यहाँ पे translate होके आ चुका है। तो आपको क्या करना है, अगर यहाँ पे गुजराती में किसी को ये भेजना है तो यहाँ पे कॉपी वाला एक ऑप्शन दिखाई पड़ता है, यहाँ पे आप इसे कॉपी करके कहीं भी आप इसे पेस्ट कर सकते हैं। जैसे मैं व्हाट्सएप में इसे पेस्ट कर रहा हूँ तो पेस्ट करके मैंने यहाँ पे सेंड कर दिया। आप इसे व्हाट्सएप, फेसबुक कहीं भी इसमें पेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये काम करता है। यहाँ पे आप हिंदी भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जैसे हिंदी सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ पे अगर मैं हिंदी से गुजराती में भी इसमें translate कर सकता हूँ। और यहाँ पे अभी मैं नॉर्मली हिंदी टू इंग्लिश यहाँ पे कर रहा हूँ। तो मतलब अगर मुझे इंग्लिश नहीं आती है तो मैं इसे हिंदी में अपना जो वर्ड है उसे इंग्लिश में translate करूँगा। जैसे हिंदी में कोई वर्ड मैं लिख रहा हूँ तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं जैसे मैंने हिंदी में यहाँ पे टाइप किया क्या कर रहा है तू, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये इंग्लिश में अभी translate हो चुका है what are you doing. तो जैसे मुझे अगर इंग्लिश नहीं आती है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे किसी में भी इसे पेस्ट कर दूंगा। जैसे व्हाट्सएप में मैं इसे पेस्ट कर दूंगा तो यहाँ पे ये अपने आप चले गया है उस बंदे को। तो इस तरह से आप, आप ही अच्छा खासा इसका google translate का यूज कर सकते हैं। ये जो भी आप एक language से दूसरी language में translate करते हैं इसके लिए आपका नेट होना चाहिए, और इसके लिए अगर आपका नेट नहीं भी है तो एक फैसिलिटी और इसमें दी हुई है। जैसे आप यहाँ पे किसी भी language में क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड वाला ऑप्शन भी दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ पे अलग-अलग लैंग्वेजेस के आगे ये डाउनलोड वाला ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। इसका मतलब क्या है, अगर आप इसे अभी डाउनलोड कर लेते हैं तो बाद में कभी भी जब आप एक language से दूसरी language में translate करते हैं और आपकी वो दोनों लैंग्वेजेस अगर डाउनलोडेड ऑलरेडी हैं तो उस टाइम पर आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये अपने आप उसको translate कर देगा। जैसे मैंने इंग्लिश इसमें ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है और हिंदी इसमें ऑलरेडी इसमें डाउनलोड कर रखी है, तो मुझे इंटरनेट की ज़रूरत अब कभी भी नहीं पड़ती है। ऐसे ही आप कोई भी language को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं एक और ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्या है, अगर यहाँ पे मैंने हिंदी और इंग्लिश सेलेक्ट कर रखा है, यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने मुंह से हिंदी में बोलना है। जैसे आप यहाँ पे हिंदी में बोलते हैं तो ऑटोमेटिकली ये आपका बोले हुए को इंग्लिश में यहाँ पे translate करके रख देगा। इसे ये इंग्लिश में translate करके यहाँ पे आपका टेक्स्ट आ जाएगा, आप उसे कॉपी करके कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कैमरा वाला ऑप्शन भी दिया हुआ है। जैसे आप यहाँ पे कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और आपके सामने कोई भी न्यूज़पेपर है और अगर वो न्यूज़पेपर इंग्लिश में है और आप चाहते हैं कि वो इंग्लिश का न्यूज़पेपर मुझे हिंदी में पढ़ना है, तो आपको क्या करना है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी ये जो टेक्स्ट है, जो मेरी फ़ोटो है, ये पूरी इंग्लिश में अभी दिखाई पड़ रही है। जैसे मैं इसमें कैमरा को लाता हूँ तो ये अभी आप देख सकते हैं थोड़ी देर बाद ये ऑटोमेटिकली हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप, जैसे ही मैं यहाँ पे इंग्लिश न्यूज़पेपर पे इसे ला रहा हूँ कैमरे को, ये ऑटोमेटिकली ये पूरा हिंदी में translate या कन्वर्ट हो जा रहा है। ये अभी इंग्लिश में लिखा हुआ है इसमें पूरा, लेकिन ये जैसे ही मैं इसमें कैमरा ला रहा हूँ ये हिंदी में अभी translate हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी ये इंग्लिश में आ चुका है। जैसे मैं यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ ये हिंदी में आ जा रहा है। तो इस तरह से आप इसका यूज भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक और चीज़ देख सकते हैं, यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिकली आप अपनी गैलरी में चले जाएंगे। तो गैलरी से आप इसका यूज कैसे कर सकते हैं, अगर आपके पास कोई गैलरी में इमेज पड़ी है या कोई टेक्स्ट या कोई अखबार या न्यूज़पेपर पड़ा है तो उस पर आप उस फोटो पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ये अभी आप देख सकते हैं थोड़ी देर पहले ये इंग्लिश में जो भी मैंने टेक्स्ट था, ये जो भी न्यूज़पेपर का ये था, ये इंग्लिश में था, यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये अभी हिंदी में कन्वर्ट हो चुका है। आप फोटो को भी जो लिखा हुआ है टेक्स्ट उसे किसी भी language से किसी भी language में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने english to hindi में ये कन्वर्ट किया तो ये भी जो मेरा इमेज में टेक्स्ट था वो इंग्लिश में था, यहाँ पे ये सेलेक्ट करते ही अभी ये पूरा हिंदी में अभी कन्वर्ट हो चुका है। आप इसे कॉपी भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये हिंदी में ऑलरेडी कन्वर्ट हो चुका है, तो जैसे मैं इसे कॉपी करता हूँ तो इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे आप कॉपी टेक्स्ट भी कर सकते हैं। जितना मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है इसे आप कॉपी टेक्स्ट करके कहीं भी व्हाट्सएप में इसे पेस्ट कर सकते हैं और किसी को भी भेज सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने व्हाट्सएप पे ये पेस्ट कर दिया और यहाँ पे मैंने भेज दिया है। तो इस तरह से आप कई अच्छा यूज google translate का कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि आपको अभी google translate use करना आ गया होगा। काफ़ी आसान भाषा में मैंने आपको ये बताया है। अगर आपको video अच्छा लगा तो video को लाइक कीजिए और video को शेयर कीजिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।